दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड के बारे में। सिर्फ पर्टिकुलरली ब्राइटकॉम ग्रुप लिमिटेड को इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं, क्योंकि यहां पर कंपनी के बोर्ड मीटिंग्स के यहां पर कुछ बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है और कंपनी ने बोनस को लेकर यहां पर अनाउंसमेंट करी है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट आपके साथ शेयर करूंगा, कितना बोनस आपको मिल सकता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और क्या आपको ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर Investment करना चाहिए या फिर ऑलरेडी Investment करके रख रखा है तो यहां पर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए या फिर लॉन्ग टर्म पर्पज से बने रहना चाहिए, सारी चीजों को इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। साथ ही साथ अगर आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के लास्ट Trading सेशन के बारे में, जहां पर आपको इस शेयर के अंदर 5% का अपर सर्किट देखने को मिल चुका है। वहीं अगर आप ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की रिटर्न ऑफ परफॉर्मेंस देखेंगे तो पिछले एक साल के अंदर इस शेयर ने टीटीएमएल से भी ज्यादा रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। आप देख सकते हैं लगभग 2700% तक के रिटर्न्स हमें ब्राइटकॉम ग्रुप्स की तरफ से देखने को मिल चुके हैं। यानी कि जो शेयर आज से ठीक एक साल पहले लगभग दो रुपए से लेकर तीन रुपए पर ट्रेड होते हुए हमें देखने को मिलता था, वो शेयर्स हमें 182 पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। इसके पीछे कुछ बड़ी वजह भी है, लेकिन उसके पहले तो आज के दिन कंपनी ने अनाउंसमेंट करी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड ने रिसेंटली यानी कि आज ही के दिन 16 जनवरी 2022 के दिन ही एनएसई और बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक प्रेस रिलीज इशू करी है और ये प्रेस रिलीज कंपनी ने बोनस शेयर को लेकर इशू करी है। आप देख सकते हैं board meeting to consider issuance of bonus share. तो यहां पर आप कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हैं कंपनी की बोर्ड मीटिंग्स जो कि हमें 25 जनवरी 2022 के दिन देखने को मिलने वाली है। वहां पर कंपनी बोनस शेयर इशू करने वाली है अपने शेयर होल्डर्स के लिए। जी हां दोस्तों, और अगर यहां पर बोनस शेयर इशू हो जाते हैं तो अब आपके मन में सबसे बड़ा कंफ्यूजन आ रहा होगा कि किस रेशो में बोनस देखने को मिल सकता है, यानी कि वन इस टू फाइव के रेशो में, वन इस टू टेन के रेशो में। लेकिन उसके पहले एक चीज को आपको यहां पर समझना होगा, वो है ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की करंटली फेस वैल्यू। जी हां दोस्तों, लेकिन उसके पहले अगर हम कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो 19,046 करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। एक मिड कैप कंपनी के अंदर कंपनी इंक्लूड हो चुकी है। पिछले एक साल में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रही है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो है कंपनी की फेस वैल्यू। जी हां दोस्तों, ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर बहुत सारे इन्वेस्टर्स कह रहे हैं, बहुत सारे फैमिली मेंबर्स की तरफ से रिक्वेस्ट आ रही है कि कितने नंबर ऑफ शेयर्स पर कितने नंबर ऑफ शेयर्स यहां पर इशू होते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं अगर बोनस शेयर्स के अंदर अप्रूवल मिल जाती है तो।
सबसे पहली चीज, कंपनी किस फेस वैल्यू पर अभी हमें इसका शेयर देखने को मिल रहा है, तो कंपनी का दो रुपए पर शेयर्स की फेस वैल्यू का शेयर अभी हमें देखने को मिल रहा है। और अगर यहां पर बोनस शेयर मिलता भी है, अगर आपको बोनस शेयर्स कंपनी अलॉट भी करती है तो एक रुपए पर शेयर्स पर हमें इसकी जो फेस वैल्यू है वो होते हुए देखने को मिल सकती है। यानी कि कंपनी हर सौ शेयर के बदले सौ शेयर बोनस के रूप में अनाउंस कर सकती है, या फिर जितने भी नंबर ऑफ क्वांटिटी आपने ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर Investment कर रखी है उसी के अकॉर्डिंग आपको यहां पर बोनस शेयर्स मिल सकते हैं। लाइक एग्जांपल अगर मैं लूं कि किसी हमारे फैमिली मेंबर्स ने 50 शेयर्स ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के हेल्ड कर रखे तो 50 शेयर्स के बदले 50 शेयर्स कंपनी बोनस के रूप में दे सकती है। यानी कि एग्जीक्यूशंस के बाद में आपके डीमेट अकाउंट के अंदर टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 100 हो जाएंगे। वहीं अगर आपके पास 1000 शेयर्स है ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के, तो यहां पर आपको 1000 शेयर्स के बदले 1000 शेयर कंपनी दे सकती है और एग्जीक्यूशंस के बाद में आपके डीमेट अकाउंट के अंदर टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 2000 हो जाएंगे। तो एक चीज तो आपको क्लियर हो गई होगी कि ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर जो बोनस मिलने वाला है वो मोस्ट प्रोबेबिलिटी चांसेस है कि वन इस टू वन के रेशियो में ही हमें देखने को मिलने वाला है। अब बात करें कि ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर कंपनी का फ्यूचर क्या है, यानी कि कंपनी करती क्या है और क्या आपको इसके अंदर Investment करना चाहिए, तो the company is a global provider of online और digital marketing services to direct marketers, brand advertisers and marketing agencies through its three major divisions. तो यहां पर अल्टीमेटली कंपनी डिजिटल मार्केटिंग पर वर्क करते हुए देखने को मिल रही है और जिस प्रकार से इंडिया में आने वाले पांच सालों में डिजिटल मार्केटाइजेशन की ग्रोथ बढ़ने वाली है, ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड बहुत तेजी से ग्रो होते हुए आपको देखने को मिल सकता है। इस कंपनी के कुछ एडवांटेज भी है। सबसे पहला एडवांटेज, कंपनी कंटिन्यूसली अपने डेप्ट को रिड्यूस कर रही है और अगर कंपनी के ऊपर डेप्ट रिड्यूस होंगे तो कंपनी के जो एक्सपेंसेस है, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस है, वो रिड्यूस होंगे और अगर इंटरेस्ट एक्सपेंसेस रिड्यूस होंगे तो कंपनी प्रॉफिट बिफोर टैक्स और नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ज़्यादा जनरेट कर पाएगी, जिससे कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। अब बात करें ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के लास्ट फाइव ईयर्स की सीएजीआर रेशियो की, तो कंपनी कंटिन्यूसली काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मेंटेन करते हुए आ रही है। यानी कि पिछले पांच साल में लगभग 26.64% का सीएजीआर रेशियो हमें ब्राइटकॉम के अंदर देखने को मिल रहा है। ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड की जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन कुछ वीकनेस भी है। वो है सबसे पहले इनकी प्रमोटर्स होल्डिंग। जी हाँ दोस्तों, जहां जून क्वार्टर में हमें प्रमोटर्स का स्टेक 36% का देखने को मिलता था, वही दिसंबर क्वार्टर में हमें 22% का देखने को मिलता है। एक ही लो पॉइंट्स हमें अभी के टाइम पर ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर ये देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप दिसंबर क्वार्टर की कंपनी के अंदर एफआईआई और डीआईआई की होल्डिंग्स देखेंगे तो वहां पर कम एफआईआई और डीआईआई ने अपने स्टेक को इंक्रीज किया है। यानी कि एफआईआई जहां 0.38% की होल्डिंग्स कवर करके बैठे थे सितंबर क्वार्टर में, उन्होंने अपने स्टेक को ब्राइटकॉम के अंदर इंक्रीज करके 1.87% कर दिया है। वहीं डीआईआई जो कि हमें ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर इन्वॉल्व होते ही नहीं देखने को मिलते थे, उन्होंने यहां पर एंट्री ले ली है। तो कहीं ना कहीं ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छा है। बात करें कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स के बारे में तो ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अगर आप फाइनेंशियल नंबर्स देखेंगे तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज हमें यहां पर यह देखने को मिलती है कि कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है। जी हां दोस्तों, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। 1.1 ट्रिलियन का रेवेन्यू कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में जनरेट किया था और नेट प्रॉफिट कंपनी ने 212 करोड़ रुपीस का जनरेट किया था। तो ओवरऑल ब्राइटकॉम्स ग्रुप लिमिटेड यहां पर काफी अच्छा शेयर है। आप काफी अच्छे मुनाफे में अगर बैठे हैं और अगर आपको यहां पर प्रॉफिट बुकिंग का डर है तो सबसे पहले आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट को प्रॉफिट बुक करके बाहर निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप बोनस शेयर्स का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो यहां पर यानी कि ब्राइटकॉम ग्रुप्स लिमिटेड के अंदर 25 जनवरी 2022 तक का आपको इंतजार करना चाहिए, क्योंकि कंपनी की जो बोर्ड मीटिंग हमें देखने को मिलने वाली है इसमें कुछ बड़े आउटकम्स निकल कर आ सकते हैं। साथ ही साथ दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट भी डिक्लेयर होने तक आप यहां पर इंतजार कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपको लेकर चलना है 179 रुपीस का स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट लेवल यहां पर काम कर रहा है, जिसको ध्यान में रखते हुए आप अपनी रिस्क को मैनेज कर सकते हैं और यहां पर अपनी पोजीशंस को होल्ड करके चल सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक अप स्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करा के जो 19 जनवरी से 2022 का फर्स्ट आईपीओ स्टार्ट होने जा रहा है उसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। आईपीओ से रिलेटेड सभी जेन्युइन इंफॉर्मेशन को सबसे पहले एक्सेस करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।